हेलो गाईज, वेलकम बैक तो माई चैनल, आज की वीडियो में मैं आप दों के लिए लेकर आई हूँ एडवांस जावा का एक अमेजिंग सा फ्री सर्टिफिकेशन कोर्स आज चैनल, आज कोर्स में आपको कराने जा रही हूँ, यह आईडवांस जावा के उपपर, अगर आप मेरी वीडियोस को फॉलॉ अप करते हैं तो आपने देखा हुआ कि लास्ट ताइम मैंने फोटेशॉप से रिलेटेड एक कोईज आपको कराया था, जो के विकुल एपस चैनल के उपर आए हैं, तो मेक शूर कीजिए कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन के बटन के उपर क्लिक करना मत भूलिए, मैं अपने चैनल पे इसी तरीके के अच्छे अच्छे सर्टिफिकेशन कोर्स आप लोगं के लिए लेकर आती हूं और आप लोगं को हर तरह के अच्छे अच्छे कोर्स के साथ साथ उनके फ्री सर्टिफिकेट्स भी प्रोवाइट करती हूं, चलिए अब बात कर लेते हैं अपने कोर्स के बारे में, हम जो आज एडवान्स जावा का कोर्स करने वाले हैं, इसके अंदर जो के खुद चीफ डेटा साइंटिस हैं, अगर आप आपने कभी जावा पढ़िये तो बहुत अच्छी बात है अगर आप इस ट्रॉम से फिमिलियर हैं और अगर आप इस ट्रॉम से फिमिलियर नहीं हैं तो भी आपको बेकुल परशान होने की ज़रूरत नहीं हैं, मैं आ इन्रोल वाले बिटन के उपर क्लिक करेंगे, आपकी विंडो री डायरेक्ट होकर कुछ इस तरीकी की विंडो पर आजाएगी और आपका कोड सक्सेस्फुली इन्रोल हो जाएगा, एक बात और बताती चलूँ आपको कि अगर आप मेरे चैनल को फॉलो करते हैं तो आपने देखा होगा कि मैंने अपने चैनल के उपर ये सारी कोर्स कराएं हैं तो आपके पास यहाँ पर इसका लॉग इन आईडी और पासवर्ड मौजूद होगा और अगर नहीं है तो आपने साइन अप के बटन के उपर क्लिक करकर खुद को जो है इस विबसाइट के अंदर आइट्रानिक सॉलूशन की औल कोईजिस की प्लेलिस मिल जाएगी यहां से तो मेक शूर कीजिएगा कि यहां से देखकर इन सारी के सारे कोर्स के सर्टिफिकेट भी अपने लिए जरूर कलेक कीजिए अब हम अपना जावा का कोईज शुरू करते हैं उसके लिए हमें यहा करने के बाद यहां पर आपको कुछ इंस्ट्रक्शन से रहा है जिसके अंदर स्ट्रक्शन में सामल है कि यह आपका कोईज जो है वो टू एन फॉल्स और एमसी क्यूज बेस कोईज होगा साथ ही साथ यह कोईज 15 एमसी क्यूज या टू इन फॉल कोईज के उपर बेस अगर आप चार सर्टिफिकेशन नॉर्मल करते हैं और एक आएसो सर्टिफिकेट करते हैं तो आपके रिज्यूमें और आपके सीवी के अंदर उसकी वैल्यू बहुत जाद होती है और आप उसके हैर्प से बहुत अच्छी जॉप जो है वो हासिल कर सकते हैं तो चलिए सबसे पहला काम आपको क्या करना है कि राइट हैं पर आपको एक चेक बॉक्स नजर आ रहा होगा मेक शूर कीजिए कि इस चेक बॉक्स को आप यहां से टिक कर दीजिए कुछ इस तरीके से अगर आप इसे टिक नहीं करेंगे तो आपका सर्टिफिकेट नहीं मेलेगा तो सबसे पहला कोस्टन है यहां पर वाट इस प्रीमेटिव डेटा टाइप इन जावा तो इसका करेक्ट आंसर होगा यहां पर आपके पास अ मैथर तू रेपेजेंट वैल्यू दैट आर सो यूसफुल दैट आर एन इल्टीगा पार्ट आप दे लैंग्वेज उसके बास सम इस दप्रोग्राम रिकॉयाइड को समें 3 है हमारे पास what is a reference to an object तो इसका करेक्ट आंसर होगा data where the object can be found को समब फोर है does every variable in java need a data type तो इसका करेक्ट आंसर होने वाला है यहां पर हमारे पास yes every variable must be declared with its data type हार को सुन के बाद आपको submit and next वाले बटन की ओपर लाजमी क्लिक कर ना है को समर 5 है हमारे पास suppose a particular data item does not use a primitive data type what does it have to be तुसर करेक्ट कांसर होने वाला है यहां पर an object को सिक्स है हमारे पास यहां पर how many alternative are there for a single if else statement तो सबको बता है कि दो alternative यहां पर हमारे पास शामिल होते हैं को सिवन कांसर है यहां पर आपके पाल जिसमें पूचा गया है in which of the following situation will most likely not counting loop be used तो इसका correct answer है promote the user until a correct entry has made question no.8 है हमारे पास which of the following is our reverse word तो इसका correct answer होना चाहिए आपके पास यहां पर बूलें इसका correct answer यह होना चाहिए को सिमर 9 है हमारे पास what method of our content pane changes its background color तो इसका correct answer है हमारे पास set background see color तो सिमर 10 है हमारे पास which method will the program end immediately तो इसका correct answer होने वाला है हमारे पास system.exit आगे की questions के answers बताने से पहले आपको बताती चलूँ कि इन certification की सबसे अच्छी बात यह है कि आपके और मेरी questions exactly विकुल सेम होने वाले हैं तो मेरे वीडियो को follow करते चाहिए और follow करने के साथ साथ जो है आपने क्या करना है इसके answers को देते जाना है और देने के बाद अपने लिए आपको आपने अपने लिए आपको आपने जह का certificate ले लेना है which method is used J text field to read text from one तो इसके answer होने वाला आपके पाल get text अब अपने आपनी question की तरफ चलते हैं जो कि है what is an expression expression क्या होता है expression is a combination of literals, operations, variables and partners to calculate a value अब हम क्या करेंगे check result वाले विटन के उपर click करेंगे आप देख सकते हैं you got 15 out of 15 correct क्यानिके मैंने जितने भी answers आपको यहां पर बताए हैं सबकी सब correct हैं अगर आपका यहां पर कोई भी answer wrong हो जाता है obviously होगा तो नहीं लेकिन अगर हो जाता है तो आप यहां से take again के बटन के उपर click करकर दुबार से भी course ले सकते हैं तो चलिए verify ISO certificate of advanced java आपके पास आज आएगा इसकी सर्टिफिकेशन की सबसे अच्छी बात है कि इसके ओपर आपकी अपनी खुद की clinical ID मौजूद होती है साथी साथ URL भी मौजूद है जिसके थूँ आप अपने certificate को verify कर सकते हैं तो मैं उमीद करते हूं कि आपको आज का advanced java को यह course बहुत पसंद आया होगा और आप अपने लिए certification को जरूर हासल करेंगे अब मैं आप से मिलूँ कि अपनी अगली वीडियो में तब तक के लिए मुच्च दीजिए इजाज़त